हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जब भी लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आते हैं तो वो रिजल्ट ये तय करता है कि किस पॉलिटिकल पार्टी या कोalition की सरकार बनने वाली है। इसी बीच एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, जिस प्रोसेस के तहत जितने भी जो जीते हुए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं वो संसद के अंदर आके शपथ ग्रहण करते हैं। इसी बीच इस बार जिस तरीके से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स शपथ ग्रहण में अपने अपने हिसाब से स्लोगन को रेस कर रहे थे, ये अपने आप में देखे काफी हंसी और अफसोस दोनों आता है। इसी बीच एक और member of parliament Asaduddin Owaisi वो संसद के अंदर Jai Palestine कहते हैं। जैसे ही वो संसद के अंदर Jai Palestine कहते हैं, वैसे ही संसद के अंदर और संसद के बाहर बढ़ चढ़कर इनकी डिस्क्वालिफिकेशन की डिमांड बढ़ जाती है। इस वीडियो में हम समझेंगे कि क्या अगर कोई Jai Palestine या जय इसराइल कहता है तो उससे किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। एक बात का ध्यान रखा जाए कि जब भी हम इस तरीके का न्यूज आर्टिकल को पढ़ते हैं तो हम कोशिश करें कि अपने आप को किसी भी आइडियोलॉजी या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से अपने आप को बांध के ना देखें और कोशिश करें कि चीजों को जितना हो सके उतना न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से रह के हम देखें और समझें। जहां तक बात किया जाए Palestine के बारे में, तो भारत में बढ़ चढ़कर लोग Palestine को सपोर्ट कर रहे हैं, जहां पे जिस तरीके से इसराइल Palestine में अटैक कर रहा, इसको आप किसी भी तरीके से जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। साथ में अगर आप मोर और लेस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड देखेंगे, चाहे प्रेजेंट गवर्नमेंट हो गया हो चाहे पास्ट गवर्नमेंट हो गया हो, मोर और लेस सभी सरकारों ने Palestine को सपोर्ट किया है और ये माना है कि जिस तरीके से इसराइल को बनाया गया है Palestine के जमीन में, ये तरीका ही गलत है। लेकिन क्योंकि geopolitics में क्या होता है कि आपको बहुत सारे कॉम्बिनेशंस को लेके चलने होते हैं, वहीं पे अगर बात किया जाए इसराइल के बारे में तो इसराइल के साथ हमारे जो संबंध है वो अच्छे हैं और उसके पीछे के बहुत सारे वजह भी है क्योंकि हम इसराइल से वेपन्स और टेक्नोलॉजी लेते हैं। तो जब आप geopolitics के पर्सपेक्टिव से देखते हैं और समझते हैं तो आप कोशिश करते हैं कि आपका जो स्टेटमेंट रहे वो बहुत ही बैलेंस्ड रहे। और जहां तक बात किया जाए ओवैसी के द्वारा Jai Palestine स्लोगन रेस करने का, तो ये कह पाना किसी के लिए भी बेहद मुश्किल है कि क्या संसद के अंदर Jai Palestine कंसर्न को रेस करना सही है या गलत है। अब कुछ लोग इसके सपोर्ट में और कुछ लोग इसके अपोज में अपनी बात को रख सकते हैं, लेकिन इसी बीच एक बहुत बड़ा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होता है, जहां पे हम ये कोशिश करें कि जो संसद है वहां पे अपने देश का जो कंसर्न है उसको बढ़ चढ़कर हम रेज करें। सो भारत के संविधान में कोई भी ऐसा प्रोविजन नहीं है जो ये कहता है कि अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट किसी भी देश के साथ सॉलिडारिटी रखता है या किसी भी देश में कुछ गलत हो रहा अगर उस चीज को उठाता है संसद के अंदर, तो उसके कारण वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो अगर हम इन शॉर्ट कहें तो मिस्टर ओवैसी ने जो स्लोगन रेज किया, कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा कि उनका जो मेंबरशिप है वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है। और साथ में अगर बात किया जाए तो Jai Palestine या इस तरीके का जो स्लोगन है वो सिर्फ एक आदमी के द्वारा नहीं दिया गया है, बल्कि जिस तरीके से इस बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स अपने अपने हिसाब से स्लोगन रेज कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा डिस्टर्बिंग है। संसद एक वो जगह होता है जहां पे सभी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं वो मिल बैठ के जो देश का कंसर्न है उसके बारे में वो डिस्कशन करते हैं, ना कि वो अपने आइडियोलॉजी को वहां पे जाकर डिस्कस करते हैं। लेकिन बीते कुछ सालों में जिस तरीके से एमपीज पार्लियामेंट को एक अपना पर्सनल अखाड़ा बना दिए हैं तो ऐसा लगता है कि अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो सत्ता में है, अगर वो कोई अच्छा काम भी करते हैं तो जो अपोजिशन में बैठे हुए लोग हैं वो उसका विरोध करते हैं। और ठीक जो आज सत्ता में बैठे हुए कल कल को अगर वो विपक्ष में बैठते हैं तो वो भी सेम काम करते हैं। और रिलीजन कुछ ऐसा होता है जिसको कि आपको दिखाने की जरूरत नहीं होती है। वहीं पे कुछ ऐसे पॉलिटिशियंस भी हमारे सामने आए जो कंप्लीट तरीके से रिलीजियस स्लोगन रेस करते हैं। वहीं पे कुछ ऐसे पॉलिटिशियन आए, ये कह रहे थे कि वो छह बार के सांसद हैं। और अगर आप इन सब स्टेटमेंट्स को देखेंगे तो ऐसा लग रहा कि सिर्फ और सिर्फ जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स है वो अपने पावर को लेके कंसर्न्ड है। वहीं पे कोई संविधान को लेके आता है, वहीं पे कोई कंप्लीट तरीके से अपना जो आइडियोलॉजी है उसको प्रमोट करता है। एक चीज जो हम आम जनता को समझनी चाहिए वो ये है कि जब सभी लोग इतने कंसर्न्ड है भारत देश को लेके, तो कोई ब्रिज बनता बनता कैसे टूट जाता है, तो कोई एग्जाम कंडक्ट होने के पहले ही उसके क्वेश्चन पेपर लीक कैसे हो जाते हैं। और ये सब जो मामला है वो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी तक ही सीमित नहीं है, बल्कि सभी पॉलिटिकल पार्टीज जब भी वो सत्ता में रहें तो उनके समय यही देखने को मिला है कि जो सरकारी फंड्स होते हैं उसका जो एलोकेशन होता है वो अच्छे से नहीं होता है। और जब भी वो पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में आते हैं तो मोर और लेस अपने ही लोगों को वो रिक्रूट करते हैं। तो इन सब के बीच में जो एक आम जनता है, एक आम सिविलियन है, उनको ये सब चीज़ों को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से देखना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि क्या हमारे कंसर्न को लेके लोकसभा या राज्यसभा में डिस्कशंस हो रहे हैं, या तो ये जितने भी जो पॉलिटिशियंस है ये सिर्फ और सिर्फ अपने आप को किसी भी तरीके से सत्ता में काबिज रखना चाहते हैं। वहीं पे जब ओवैसी अपने शपथ को खत्म कर रहे होते हैं तो उनका कुछ जो लास्ट के स्टेटमेंट होता है वो कुछ ये होता है कि जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना, jai Palestine. इस चीज को लेके कुछ पॉलिटिशियंस ये भी कंसर्न रेज करते हैं कि jai Palestine की जगह पे आप जय भारत भी कह सकते थे। जैसा कि मैंने कहा कि इन सब डिस्कशंस का कहीं कोई एंड नहीं है। जैसा कि मैं चीज़ों को अपने पर्सपेक्टिव से देखता हूं वैसे ही आप चीज़ों को अपने पर्सपेक्टिव से देखते हैं और आपके पास सपोर्ट करने के लिए अपने तर्क होते हैं और मेरे पास सपोर्ट करने के लिए मेरे अपने तर्क होते हैं। तो कहीं ना कहीं इन सब के बीच में जो एक असल मुद्दा है वो कहीं ना कहीं छुप जाता है, दब जाता है। जितने भी लोग हमारे बीच इतिहास को पढ़ते हैं या उनकी अच्छी समझ है, उनको एक बात तो पता होगा कि जब ब्रिटिशर्स को ये लग गया था कि वो भारत में काफी लंबे दिनों तक रहने वाले हैं तो वो हमारा जो एजुकेशन सिस्टम था उसको कंप्लीट तरीके से चेंज कर देते हैं। कुछ इस तरीके से इसको बदलते हैं कि वो हमें कंप्लीट तरीके से वर्कर कैटेगरी में ला के रख देते हैं। तो कहने का मतलब है कि जो भी देश आज हमारे सामने टेक्नोलॉजिकली काफी एडवांस है, हम ये देखें कि उनके पास उतना एडवांस टेक्नोलॉजी क्यों है और हमारे पास क्यों नहीं है, तो आपको समझ में आएगा कि उनका जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें वो काफी पैसे इन्वेस्ट करते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफी पैसे इन्वेस्ट करते हैं, और वो देश जो अपने एजुकेशन में पैसे इन्वेस्ट नहीं करता है उस देश के पास अगर खूब सारा मिनरल्स भी रहेगा तभी भी वो देश कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। इसका हम बेस्ट एग्जाम्पल देख सकते हैं पाकिस्तान के केस में, जहां पे वो किसी भी तरीके से एजुकेशन को अपने सिस्टम में इंट्रोड्यूस नहीं करना चाहता है। और वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें चाइना का, तो चाइना बढ़ चढ़कर अपने टेक्नोलॉजी या अपने रिसर्च इंस्टीट्यूशंस में पैसे डालता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि हर पॉलिटिशियन यही क्लेम करते हैं कि वो भारत को लेकर कंसर्न्ड है, वो इस देश को काफ़ी महान बनाना चाहते हैं, लेकिन पिछली बार हमने किस पॉलिटिशियन के मुंह से सुना था कि कुलभूषण यादव कहाँ पे हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या इनके बारे में ऑफिशियल स्टेटमेंट आया था। ऐसा लगता है कि जो हमारे लोग हैं जो पाकिस्तान में बंद है या दुनिया के और भी किसी देशों में बंद है, उनको हम भूल गए हैं। तो कहीं ना कहीं इन सब छोटी बातों से हमें समझ में आता है कि एग्जैक्टली सरकार या जो ऑपोजिशन है उनके दिमाग में क्या चल रहा। गुरपतवंत सिंह पन्नू के केस में यूएस कॉन्टिन्यूअसली भारत को पुश कर रहा, लेकिन वहीं पर बात किया जाए कुलभूषण यादव के बारे में तो इनके बारे में कोई बात नहीं कर रहा। तो मे बी ये सुन के बहुत ही छोटा लग सकता है, लेकिन हर छोटी छोटी बातों का एक अपना अलग इंपॉर्टेंस होता है। ये बताता है कि सरकार और ऑपोजिशन का क्या इंटेंशन है हमारे अपने लोगों को लेके। Last but not the least, Bombay high court का स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि जिस तरीके से पैसेंजर्स मुंबई के लोकल ट्रेन में ट्रैवल करते हैं ये अपने आप में काफी शर्मसार करने वाली बात है। और ये बात सिर्फ मुंबई की नहीं है, आप भारत के किसी भी राज्य का अगर आप ट्रेन या जो स्टेशन है उसका अगर आप हाल देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वहां पे जो बेसिक रिक्वायरमेंट होता है वही मिसिंग है। जिस तरीके से लोगों को रिक्रूट करना चाहिए और जिस कोऑर्डिनेटेड तरीके से सरकार को काम करना चाहिए वो कंप्लीट तरीके से कोऑर्डिनेशन ही मिसिंग है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.